हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से अलग-अलग अपडेट्स आपको समय से प्रोवाइड कराते हैं, तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, बहुत दिनों से देखिए, जब से समीक्षा अधिकारी का पेपर हुआ है, बहुत सारे विवाद उस पर चल रहे हैं और कल बहुत सारे कैंडिडेट्स लोक सेवा आयोग के बाहर धरना प्रदर्शन करने भी गए थे और उनका वहां पर ज्ञापन उन्होंने सौंप दिया था। तो उसका ही एक रिएक्शन देखिए थोड़ा सा, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा उसका संज्ञान ले लिया गया है और ऑफिशियल नोटिस उनके द्वारा एक जारी कर दिया गया है। तो देख लेते हैं पूरा। सर्वसाधारण को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा दिनांक 11 फरवरी 2024 को आयोजित समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी आदि प्रारंभिक परीक्षा 2023 से संबंधित दोनों सत्रों के प्रश्न पत्रों से के संबंध में कतिपय सूचनाएं वायरल हो जाने की शिकायतें प्रिंट मीडिया एवं सोशल मीडिया के माध्यम से प्राप्त हो रही है। प्रकरण की महत्ता एवं संवेदनशीलता के दृष्टिगत पूरी परीक्षा की वस्तुपरक विवेचना हेतु आयोग स्तर पर आंतरिक समिति का गठन किया गया है। यदि उक्त परीक्षा के प्रश्न पत्रों के वायरल होने के संबंध में किसी के पास प्रासंगिक या रेलिवेंट प्रमाण या साक्ष्य हो तो उसकी प्रति शपथ पत्र के माध्यम से, जिसमें उसका नाम, पूरा पता, मोबाइल नंबर एवं आधार नंबर अंकित हो, ईमेल आईडी RO ARO दो हज़ार तेईस info at the rate Gmail dot com पर दिनांक 2 मार्च 2024 तक प्रेषित कर सकते हैं। उप सचिव का देखिए लेटर है, तो इनके इस ये पूरी मेल आईडी इन्होंने दी है। शपथ पत्र के साथ अगर आपके पास स्क्रीनशॉट है या आपको लगता है कि PAPER LEAK हुआ है, जो कि बहुत ज़्यादा संभावना सबको नजर आ रही है, स्पेशली हिंदी का तो सबको ही लग रहा है। इससे पहले थोड़ी देर पहले देखिए, इस लेटर से पहले अमिताभ ठाकुर जो एक सीनियर ब्यूरोक्रेट रहे हैं, उनके द्वारा भी एक लेटर भेजा गया था हजरतगंज थाने में, उसमें भी ये बात उठाई गई थी कि इस पत्र के लीकेज से संबंधित बहुत सारी बातें निकलकर सामने आ रही हैं। तो थोड़ा सा ये चीज़ ठीक आयोग ने करी है। अगर आप लोगों के पास साक्ष्य हैं, किसी के पास भी साक्ष्य हैं, डरने की कोई बात नहीं है, आप इस मेल आईडी पर संबंधित साक्ष्यों के साथ शपथ पत्र के साथ यहाँ पर भेज सकते हैं। उसके बाद देखते हैं आयोग इसमें क्या निर्णय लेगा। बाकी सब लोग देखिए, पीसीएस की परीक्षा है, उस पर भी सवाल बहुत उठ रहे हैं क्योंकि 17 तारीख को वो परीक्षा है। ये इतने दो परीक्षाएं बहुत बड़ी होती हैं प्रदेश में, समीक्षा अधिकारी की और पीसीएस की, और आयोग इसको कराता है। और आयोग की देखिए अपनी एक रेपुटेशन है, लेकिन इस तरीके की जो चीज़ें होती हैं ये कहीं ना कहीं आयोग की छवि को खराब करने का काम करती हैं। तो आयोग अगर इस पर अच्छा स्टेप लेगा, छात्रों के हित में कोई स्टेप लेगा, तो वो बहुत अच्छा रहेगा सभी के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत से लोग इस एग्जाम की तैयारी करते हैं। और वैसे भी 2021 के बाद अब ये भर्ती आई थी 3 साल बाद, तो वैसे ही बहुत ज़्यादा लोग इसका इंतजार कर रहे थे और ऐसे में ये जो घटना हुई थी इससे बहुत ज़्यादा छात्रों और छात्राओं का दोनों का मनोबल टूट गया था। तो मैं चाहूँगा आयोग इस पर बहुत अच्छा स्टेप ले, जो कि कहीं ना कहीं अंत में छात्रों के हित में ही हो, क्योंकि अल्टीमेटली आयोग के किसी भी डिसीजन से जो इम्पैक्ट होगा वो छात्रों के ऊपर ही होगा और छात्राओं के ऊपर भी होगा। तो मेरी तरफ से तो यही है, आयोग इसमें एक अच्छा स्टेप ले जो कि छात्रों के हित में हो। ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। कुछ आपके व्यूज हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much.